नमस्कार दोस्तों, SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने आप सभी के लिए 30 फीट बाई 60 फीट का House Plan तैयार किया है। इसमें वन साइड रोड और थ्री साइड अदर प्रॉपर्टीज़ हैं। आप सभी को मेरा बनाया हुआ House Plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आइए अब प्लान देखते हैं। हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है। ये रोड साइड है। इधर प्लॉट का साइज़ थर्टी फीट वाइड है और दूसरी साइड सिक्सटी फीट है। इसमें हमने क्लाइंट की डिमांड के अनुसार ये ट्वेंटी फीट स्पेस छोड़ा है ओपन। इसमें लॉन के लिए और कार पार्किंग के लिए छोड़ा है और यहाँ पर हम केवल फ्लोरिंग करा देंगे और यहाँ पर लॉन में ग्रास वगैरह लगा देंगे। यहाँ से आगे हमने डिज़ाइन किया है। यहाँ पर ये हमने गेट दिया है एंट्रेंस के लिए। ये है eight feet wide, eight feet wide gate दिया है और यहाँ पर ये, यहाँ इसमें हम टू व्हीलर पार्किंग रहेगी हमारी। यहाँ पार्किंग और ये स्टेयर्स है। ये है eleven feet three inch by twelve feet. इसमें इलेवन फीट थ्री इंच ये साइड है और ट्वेल्व फीट ये साइड है। और यहीं से ये थ्री फीट वाइड स्टेयर्स हैं ऊपर की मंजिल पर जाने के लिए। और नीचे यहाँ पर हम अपना टू व्हीलर वगैरह पार्क कर सकते हैं और यहाँ पर ये डब्ल्यू सी डिज़ाइन किया है। और ये है size three feet six inch by four feet का। इसमें थ्री फीट सिक्स इंच ये साइड है और फोर फीट ये साइड है। यहाँ हमने ड्राइंग रूम डिज़ाइन किया है। ये है thirty feet by twelve feet का। इसमें थर्टीन फीट ये साइड और ट्वेल्व फीट ये साइड। ड्राइंग रूम में हमने ये विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए इधर लॉन की तरफ और एक ये डोर भी दिया है इधर। और दूसरा डोर अंदर लिविंग हॉल में है और हम इधर से लिविंग हॉल में इधर से भी जा सकते हैं और पार्किंग की तरफ से भी जा सकते हैं। यहाँ पर हमने ये किचन डिज़ाइन किया है। ये है six feet nine inch by ten feet four inch. इसमें सिक्स फीट नाइन इंच ये साइड है और टेन फीट फोर इंच ये साइड है। यहाँ पर गैस स्टोव और यहाँ सिंक डिज़ाइन की है। और वेंटिलेशन के लिए हमने इधर पार्किंग एरिया की तरफ ये विंडो दी है, जिससे किचन का सारा धुआँ वगैरह इधर से बाहर निकल जाएगा। और यहाँ पर ये हमारा लिविंग कम डाइनिंग एरिया रहेगा twenty one feet four inch by ten feet four inch. इसमें twenty one four inch, twenty one feet four inch ये साइड रहेगी और टेन फीट फोर इंच ये साइड रहेगी। यहाँ पर हमने डाइनिंग टेबल डिज़ाइन की है और यहाँ एक हमने जाल डाला है। ये है four feet by four eight feet का, तो इसे पूरे एरिया के लिए वेंटिलेशन रहेगा। और पीछे की साइड में हमने दो बेडरूम डिज़ाइन किए हैं। इनका ये साइज़ है fourteen feet by eleven feet का इसका। और इसमें ये हमने अटैच टॉयलेट डिज़ाइन किया है seven feet by four feet का। इसमें सेवन फीट ये साइड है और फोर फीट ये साइड है। इसी रूम से हमने एक ये डोर ओपन एरिया की तरफ दिया है और इसका ओपन एरिया का साइज है thirteen feet nine inch by four feet का। इसमें थर्टीन फीट नाइन इंच ये साइड और फोर फीट ये साइड। इसमें हमने एक रूम के इसके वेंटिलेशन के लिए विंडो भी दी है इधर। और ये सेकंड बेडरूम है हमारा। इसमें हमने यहाँ पर ये बेड डिज़ाइन किया है और यहाँ पर एक ये सोफ़ा और टेबल भी डाल सकते हैं क्योंकि हमारा ये काफ़ी बड़ा रूम है। ये है fourteen feet one inch by eleven feet का। और इसमें वेंटिलेशन के लिए इधर हमने ओपन एरिया की तरफ विंडो दी है और इससे अटैच ये टॉयलेट है seven feet by four feet का।
इसमें सेवन फीट ये साइड और फोर फीट ये साइड। तो दोस्तों आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ House Plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।